नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपने इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि जो भारतीय रेलवे है उसमें रेल का पटरी से उतरने का क्या कारण है, यानी कि भारत में जो डिरेलमेंट है वो कितनी होती है और उसके क्या रीज़न है, उसको कैसे सुधारा जाएगा। अभी हाल ही में जैसे आपने उड़ीसा के अंदर जो ये हादसा देखा है, बालासोर में जो ये हुआ एक हादसा, जिसके अंदर एज पर गवर्नमेंट रिकॉर्ड के अकॉर्डिंग 288 लोग जो हैं इसमें मारे गए। इतना बड़ा हादसा हुआ। इसमें जब ये जब चीज़ें जानी गई, एक रिपोर्ट सामने आती है CAG की, यानी Comptroller and Auditor General of India की एक रिपोर्ट सामने आती है, जिसमें जो मेन रीज़न बताया गया कि जो भारत के अंदर काफ़ी टाइम से अगर Train accident हो भी रहे हैं तो उसमें 75% जो योगदान है वो रेल का पटरी से उतर जाना, यानी डीरेलमेंट जो है वो ये रहा है। अब यहाँ पर तो देखिए, यहाँ जो ये एक्सीडेंट हुआ है उड़ीसा के अंदर, यहाँ रीज़न जो है वो इंटरलॉकिंग का बताया जा रहा है। अब इंटरलॉकिंग क्या होती है वो एक अलग विषय है, उसको हम यहाँ पर कवर नहीं करेंगे। हम यहाँ पर कवर, कवर करेंगे जो CAG की रिपोर्ट है जिसमें 75% डीरेलमेंट बताया गया है, उसके कारण दुर्घटनाएं हो रही हैं। इन सब चीज़ों को हम जानेंगे, इसको कैसे रोका जाए। साथ ही साथ जो Kavach जिसकी मांग की जा रही है कि यहाँ पर Kavach था इस उड़ीसा लाइन पे, तो ये पहले बता देता हूँ, यहाँ पर कोई Kavach प्रणाली जो है वो यहाँ पर लागू नहीं की गई थी, मतलब कि यहाँ पर इंप्लीमेंट नहीं की गई थी। देखिए, लगभग अभी तक 1455 किलोमीटर पर ही, मैं अप्रोक्सीमेट 1500 किलोमीटर अगर आप मान लें, यहीं पर ही जो है वो Kavach प्रणाली अभी लगाई गई है। 1 लाख से भी ज़्यादा किलोमीटर यहाँ पर है भारतीय रेलवे के अंदर, तो उसमें से सिर्फ 1500, बहुत ही कम जगह जो है कवर किया गया है। यहाँ पर जो है वो Kavach प्रणाली नहीं लगी हुई थी। अब ये Kavach क्या होती है इसको भी हम डिस्कस करेंगे। इन तमाम चीज़ों को बहुत अच्छे से कवर करने वाले हैं। देखिए, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ जो डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, उड़ीसा के अंदर जो बालासोर में ये जो दुर्घटना हुई है 2 जून को, ये बहुत ज़्यादा दुखदाई है डेफिनेटली, जिसमें मैंने कहा ना 288 लोग जो हैं, जो गवर्नमेंट रिकॉर्ड बता रहे हैं, 288 लोग जो हैं इसके अंदर मारे गए, काफ़ी सारी संख्या के अंदर लोग घायल भी हुए। इन चीज़ों को देखते हुए एक जो सबसे ज़्यादा आवश्यकता इमरजेंसी जो इसकी पड़ रही है वो ये कि भाई जो सुरक्षा उपाय हैं उनको बहुत प्रभावी रूप से लागू किया जाना चाहिए रेलवे के अंदर। इसके जैसे ही ये दुर्घटना होती है तो एक मांग उठने लगती है Kavach कि, Kavach की पहल की ओर ध्यान आकर्षित जाता है इस घटना के बाद। अब अगर Kavach प्रणाली यहाँ पर लगी होती तो क्या ये घटना नहीं होती, इसको हम जानेंगे, और Kavach प्रणाली काम कैसे करती है ये भी हम देखने वाले हैं। अब रिपोर्ट आती है Comptroller and Auditor General of India की 2022 की रिपोर्ट, जिसमें बोला गया कि भारतीय रेलवे का पटरी से उतरना देश में ट्रेन दुर्घटनाओं के कारणों में से अनेक कमियों को चिन्हित करता है, यानी बहुत सारी कमियां हैं कि भाई रेल जो है वो पटरी से क्यों उतर रही है, जो रुपया जो है रेलवे को दिया गया था सुरक्षा के लिए क्या वो सही ढंग से लगा कि नहीं लगा, इन चीज़ों को है इस रिपोर्ट में बाहर निकाला गया है। अब बात कर लेते हैं जो अब तक डेडलीस्ट रेल एक्सीडेंट हुए हैं भारत के अंदर। सबसे पहले हम बात करेंगे जून 1981 के अंदर 800 लोग मारे गए थे, सत, सात जो कोचेज थे, मतलब कि सात जो बोगियां थी, बहुत ज़्यादा उसके अंदर भीड़ थी, ओवर क्राउडेड वो ट्रेन थी। साइक्लोन के अंदर मतलब कि तूफान आया हुआ था, उसकी चपेट में आने के कारण ये जो ट्रेन है वो रिवर में जाके गिरी, जिससे क्या है 800 लोग उसमें मरे गए। 1988, जुलाई 1988 में ट्रेन डीरेल हो गई थी, वो एक खुद यहाँ पर देखें एक नियर लेक उसमें जाके गिर गई, जिसके कारण क्या हुआ 106 लोग मारे गए। अगस्त उन्नीस सौ पचानवे में 350 लोग मारे गए थे, दो ट्रेन आपस में एक्सीडेंट हो गई थी, कोलाइड हो गई थी, मतलब आपस में टकरा गई थी। 200 किलोमीटर जो है वो दिल्ली से दूर ये घटना हुई थी। इसके बाद अगस्त 1999 के अंदर दो ट्रेन आपस में फिर टकराई वेस्ट बंगाल के अंदर, जिसके अंदर दो सौ पिचासी लोग जो है वहां पर मारे गए। अक्टूबर 2005 के अंदर बहुत सारे जो कोचेज थे वो डीरेल हो गए थे, यानी पटरी से उतर गए थे, जिसके अंदर 77 लोग जो मारे गए थे। जुलाई 2011 के अंदर 70 लोग मारे गए थे, 300 से लोग ज़्यादा घायल हुए थे, फतेहपुर के अंदर ये काम हुआ था। नवंबर 2016 के अंदर 146 लोग मारे गए थे, 200 से ज़्यादा लोग घायल हुए थे, डीरेल हो गई थी यूपी के अंदर ये ट्रेन। जनवरी 2017 के अंदर 41 लोग जो है वो मारे गए ट्रेन डीरेल होने के कारण आंध्र प्रदेश के अंदर। 2018 के अंदर ट्रेन जो है वो बहुत सारे लोगों के ऊपर से गुजर जाती है, जहां पर क्राउड यानी एक भीड़ इकट्ठी हुई होती है, ट्रैक के ऊपर ही होते हैं, उनसठ लोग मारे जाते हैं अमृतसर के अंदर। ये मामला काफी ज्यादा हाईलाइट हुआ था यहाँ पर। अब डिरेल क्या, डिरेलमेंट क्या होती है, देखिए पटरी से उतरना उस स्थिति को संदर्भित करता है जब कोई ट्रेन या अन्य कोई रेल वाहन जो पटरी से उतर जाता है, जिसके परिणाम स्वरूप स्थायी का नुकसान, मतलब कि रेलवे का नुकसान होता है, मतलब कि कुछ नुकसान यहाँ पर रेलवे की इच्छित पथ पर आगे न बढ़ने में असमर्थ है। यह एक गंभीर सुरक्षा घटना है जिसमें क्षति, चोटें, यहाँ तक कि मृत्यु भी हो सकती है। तो ये डिरेलमेंट होती है। अब बात करते हैं जो रिपोर्ट पाई गई है उसमें मेन हाईलाइट क्या क्या चीजें। देखिए CAG की रिपोर्ट से पता चलता है कि 2017-18 से लेकर 2020-21 के बीच लगभग 75% कॉन्सिक्वेंशियल ट्रेन दुर्घटनाएं जो हैं वो पटरी से उतरने के कारण हुई हैं। अब यहाँ पर एक टर्म आती है परिणामी रेल दुर्घटनाएं, परिणामी यार इंग्लिश में हम कहते हैं कॉन्सिक्वेंशियल train accident. देखिए रेल जो है, रेलवे रेलवे क्या करती है, कोई घटना होती है, दुर्घटना होती है, उसको दो कैटेगरी में डिवाइड कर रखा है। एक है आपके सामने कॉन्सिक्वेंशियल train accident, एक है अदर train accident. जो चीजें इस कॉन्सिक्वेंशियल train accident में शामिल की गई हैं वो उसके अलावा जो बचाती हैं वो इस अदर के अंदर शामिल कर दी गई हैं। ये इनकी डेफिनेशन दी गई है। खैर इसको भी हम देखेंगे अभी कौन कौन सी इसके अंदर आती हैं कॉन्सिक्वेंशियल के अंदर।
तो कॉन्सिक्वेंशियल जो Train accident हुई है उसमें पिचहत्तर परसेंट जो योगदान रहा है वो ट्रेन का पटरी से उतरने का रहा है। अब रेल का अवपतन यानी कि डीरेलमेंट, पटरी से उतरना, इसके कारणों को हम जानते हैं। देखिए 217 कॉन्सिक्वेंशियल Train accident में से एक यानी लगभग पिचहत्तर प्रतिशत रेल का जो है पटरी से उतरने के कारण हुई है। रेल दुर्घटनाओं में अन्य जो कारण रहे हैं, रेलगाड़ियों में आग लगने का कारण हो गया, एक मानव रहित समपारों पर दुर्घटनाएं होगी, तेरह दुर्घटनाएं वहां पर आ जाती हैं। इसके अलावा ग्यारह जो है वो टक्कर के कारण हुई, जहां पर मानव समपारों की दुर्घटना आठ दुर्घटनाएं वहां पर हैं और मिसलेनियस जो है वो दो दुर्घटनाएं जो है इसमें शामिल की गई हैं। इसके अलावा रेल दुर्घटना का वर्गीकरण जैसे मैंने आप लोगों को बताया, एक तो है परिणामी रेल दुर्घटना और एक अन्य रेल दुर्घटना, इंग्लिश में यानी कि कॉन्सिक्वेंशियल Train accident और अदर Train accident. इसको डिवाइड कर दिया गया है रेलवे के द्वारा किसी घटना दुर्घटना को। अब यहाँ पर कॉन्सिक्वेंशियल Train accident के अंदर कौन कौन सी चीजें शामिल की गई हैं, भाई आप किसको कॉन्सिक्वेंशियल Train accident मानेंगे? इसके अंदर भाई लॉस होता है लाइफ का, ह्यूमन इंजरी का, प्रॉपर्टी डैमेज होती है, या रेल के यातायात के अंदर रुकावट आती है। अब इनके अलावा जो भी बच जाता है वो आ जाता है आपके सामने अदर Train accident. इन सब चीजों को उसमें शामिल किया गया है। अब इसके अलावा हम बात करते हैं क्या क्या कारण रहे हैं रेल के पटरी से उतरने के। इस रिपोर्ट का अगर आप ध्यान से पढ़ते हैं तो इसमें पाया गया कि 23 फैक्टर ऐसे सामने निकल के आते हैं 16 जोन और 32 डिवीजन के अंदर, जहां पर 23 कारण के अंदर जो है वो रेल रेल जो है वो पटरी से उतरी है। अब पटरी से उतरने की जिम्मेदारी में मेन जो आप फैक्टर आपके सामने रखा गया है वो है ट्रैक की मेंटेनेंस। ट्रैक की मेंटेनेंस के कारण एक सौ सतासठ मामले सामने आए। अब एक ट्रैक के लिए कुछ मापदंड यानी कि वहां पर कुछ पैरामीटर लगाए जाते हैं, वो पैरामीटर से जो परमिसेबल नहीं होते उनको मतलब कि एक तरीके से गलत पैरामीटर के अकॉर्डिंग वहां पर रेल ट्रैक के साथ छेड़छाड़ की गई, उसमें एक सौ उनचास मामले सामने आए। फिर इसके अलावा बैड ड्राइविंग या ओवर स्पीडिंग के कारण एक सौ चौवालीस मामले सामने निकल कर आए। यहाँ पर सबसे ज्यादा तो आप देखेंगे ना तो रेल मेंटेनेंस के कारण जो है यहाँ पर मामले निकल कर आ रहे हैं। एक रेलवे Rashtriya Rail Sanraksha Kosh है, CAG ने इसकी भी एक तरीके से कहेंगे कि जांच की है। देखिए CAG ने 2017-18 में जो स्थापित आर आर एस के, इसका प्रदर्शन कैसा रहा, इसको जिसके लिए बनाया गया था उसने उस काम को सही से किया कि नहीं किया, या फिर इसको जो फंड दिया गया था यानी सुरक्षा के लिए इसको उपायों को सुचारू रूप से लागू करना, क्या इसने उन सब चीज़ों को किया नहीं किया, कितनी इसके पास शॉर्टेज कमी रह गई फंड की, इन सब चीज़ों का इसने विश्लेषण किया। देखिए एक लाख करोड़ रुपए जो है वो दिए गए थे रेलवे को। अब इस रेलवे में ये जो आर आर एस के का क्या काम है कि भी दुर्घटनाओं को रोकने के लिए रेलवे नेटवर्क सुरक्षा उपायों को मजबूत करना था।
अब यहाँ पर ऑडिट करने में पाया गया कि 15,000 करोड़ रुपए जो दिए गए थे यहाँ पर सुरक्षा के लिए, उसमें से 5,000 करोड़ रुपए रेलवे के कुछ आंतरिक यानी इंटरनल रिसोर्सेज के कारण दे ही नहीं पाए 5,000 करोड़ रुपए इस आरआरएसके को। अब ये जो कमी पाई गई, भाई साहब 5,000 करोड़ आपने दिए ही नहीं। अब जो जिस चीज के लिए बनाई गई थी, प्राइमरी फैक्टर क्या था इस आरआरएसके का, भाई सुरक्षा को बढ़ाना। अब सुरक्षा को बढ़ाने के लिए इसको फंड चाहिए था, फंड इसको मिला नहीं। फंड क्यों नहीं मिला? क्योंकि रेलवे के जो इंटरनल रिसोर्सेज थे उसके कारण इस फंड को यहाँ तक पहुंचा नहीं पाए। तो कहीं ना कहीं जो आरआरएसके को बनाने का जो मकसद था वो बहुत ज्यादा कमजोर बना दिया गया इस फंड के ना मिलने के कारण। अब बात करते हैं ट्रैक नवीनीकरण के लिए जो वित्तीय आवंटन है उसका घटाना। देखिए ट्रैक रिन्यूअल यानी कि दोबारा से ट्रैक बनाना, उसकी बहुत ज़्यादा जरूरत भी पड़ती है। अब 2018-19 में ट्रैक रिन्यूअल के लिए 9,607 करोड़ रुपए दिए गए थे। 2019-20 में ये घटकर 7,417 करोड़ रुपए रह गए, जिससे पता चलता है कि गिरावट आई। अब ऑब्वियसली इतने रुपए तो दिए गए, लेकिन इसका भी सही ढंग से यूज नहीं किया गया, ये रिपोर्ट में पता चलता है। देखिए यहाँ लिखा गया है कि इसके अलावा ट्रैक नवीनीकरण कार्यों के लिए जो एक आवंटित वित्त था यानी जो फंड दिया गया था उसको सही ढंग से यूटिलाइज ही नहीं किया गया। अब 2017-21 के दौरान 1127 अवपतन में से दो सौ नवासी अवपतन 26% यानी ट्रैक नवीनीकरण से संबंधित थे। यानी कि अगर मान लीजिए कि डिरेलमेंट हुई 1127 2017 से लेकर 21 तक, जिसमें 289 यानी 26% जो है वो ट्रैक रिन्यूअल के कारण हुई थी। अगर यहाँ पर ट्रैक रिन्यूअल के लिए सही ढंग से जो पैसा दिया गया था वो यूटिलाइज कर लिया जाता, या फिर इसको पूर्णतः सही ढंग से पूरा इनको जितनी जरूरत थी उतना फंड दिया जाता, तो ये 26% जो डिरेलमेंट हुई है ये नहीं हुई होती। अब कुछ सिफारिशें रिकमेंडेशन दी गई थी, उनको हम जान लेते हैं। देखिए CAG की रिपोर्ट ने दुर्घटना की जांच करने के लिए और उसे अंतिम रूप देने के लिए एक निर्धारित समय सीमा की सख्ती से पालन करने की सिफारिश की थी। एक सिफारिश ये भी की गई थी कि इंडियन रेलवे जो है वो एक, एक स्ट्रॉन्ग मॉनिटरिंग यहाँ पर लगाए कि देखिए ट्रैक रख रखाव और बेहतर प्रौद्योगिकी की पूरी तरह से एक मैकेनाइज्ड तरीके से किया जाए। भाई ट्रैक का रखरखाव करना है, वहां पर उसको मेंटेनेंस करनी है, तो वहां क्या करेंगे आप, पूरा एक पूर्ण रूप से मैकेनाइज तरीके से उस काम को किया जाए। ये सब चीजें बोली गई, रिकमेंडेड दी गई। एक रिकमेंडेशन ये भी दी गई कि इंडियन रेलवे जो है एक फ्रेमवर्क तैयार करे, डिटेल्ड आउटकम फ्रेमवर्क। उसमें क्या होगा, उसमें यह था कि जो ये आरआरएस के जो अभी आपको मैंने पढ़ाया ना 2017-18 में जो गठित की गई थी आरआरएस के, इसने कितना सही ढंग से काम किया, इसको जो फंड दिया गया था उसने उस फंड का कितना सही ढंग से यूज किया, भाई सुरक्षा लाभ में उसने लगाया कि नहीं लगाया, और जो सुरक्षा लाभ में लगाया वो कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे, उससे कितना ज़्यादा एक डिरेलमेंट रुक सकती थी या फिर कहेंगे कि कोई घटना होनी थी वो रुक सकती थी, इन सब की भी वो जांच करे। ये एक रिकमेंडेशन भी दी गई थी, एक फ्रेमवर्क ऐसा बनाना चाहिए।
अब बात कर लेते हैं हम कवच क्या होती है। देखिए कवच जो है वो एक भारत के द्वारा खुद के द्वारा बनाया गया एक सिस्टम, एक सुरक्षा सिस्टम है। अब दो ट्रेन अगर एक ही ट्रैक पे चल रही हैं, दो लोकोमोटिव एक ही ट्रैक एक ही ट्रैक पे चल रही हैं, तो यहाँ पर क्या होगा, ये कवच ऑटोमेटिकली ही इसको ब्रेक लगा देगा। ये जो रेलवे मिनिस्टर हैं अश्विनी वैष्णव जी द्वारा, ये खुद वहां पर टेस्ट भी किया गया था, वो खुद एक ट्रेन में मौजूद थे, सामने से एक और ट्रेन आ रही थी, तो ये ट्रैक यहाँ पर दोनों ट्रैक पे एक ही ट्रेन, मतलब कि एक ट्रैक पे दोनों ही ट्रेन मौजूद थी, तो इस सिस्टम ने ऑटोमेटिकली ही वहां पर ब्रेक लगा दिया था। अब देखिए भारत के अंदर देखिए research design and standard organisation के द्वारा तीन अलग वेंडर ने मिलकर इसको बनाया, इसका निर्माण किया है। अब यहाँ पर एक सिकंदराबाद के अंदर तेलंगाना में Indian Railway Institute of Signal Engineering and Telecommunication जो कवच के लिए मेजबानी करता है, सेंटर ऑफ एक्सीलेंस, वो मौजूद है। ये क्या करता है, I R I S C T क्या करता है, ये ट्रेनिंग प्रोवाइड करता है जो रेलवे के कर्मचारी हैं, जिससे कवच का सही ढंग से यूज, उनको डेडिकेटेड यूज किया जा सके, उसको कैसे काम में लिया जाता है। यहाँ पर एक डेडिकेटेड लैब भी है जहां पर इन सब चीजों को सिखाया जाता है। कार्यक्षमता, फंक्शनैलिटी क्या है, देखिए the system meet safety integrity level four, standard four, यानी कि जो एक हाई विश्वसनीय, उच्च विश्वसनीयता है उसको ये दर्शाता है। इतनी हाई सिक्योरिटी इसके अंदर कवच के अंदर दी गई है। ये ट्रेनों को रेड सिग्नल होने पर वहां पर गुजरने से रोकता है, अगर जो स्पीड ज्यादा है उसको रिस्ट्रिक्ट करता है, अगर ड्राइवर के द्वारा ट्रेन नहीं रोकी जा रही उसके अंदर वो विफल हो रहा है तो वहां पर ऑटोमेटिक ब्रेक लगाने का काम ये कवच करता है। दो लोकोमोटिव के बीच में टकराव को रोकता है, दो लोकोमोटिव बोले तो दो ट्रेन के बीच के टकराव को टकराव को रोकता है। इमरजेंसी होने के ऊपर एसओएस यानी कि एक इमरजेंसी मैसेज जो है ये भेजता है। इसके अलावा इसमें एक centralise live monitoring of train movement यानी कि लाइव मूवमेंट को भी ये बताएगा, इसके अंदर ऐसा सिस्टम भी फिक्स किया गया है। अब यहां पर देखें, देखिए एक लाख किलोमीटर की कुल रूट है हमारे देश के अंदर रेलवे का, और उसमें अभी तक 1455 किलोमीटर पर ही कवच लगाया गया। उसका रीजन बड़ा ही सिंपल है, कवच बहुत ज्यादा महंगा पड़ रहा है, इसको धीरे धीरे इंप्लीमेंट किया जा रहा है, तो इसलिए यहां पर देखेंगे साउथ सेंट्रल रेलवे जोन जो है वो कवच के कार्य में सबसे आगे रह रहा है, मतलब यहां पर ही सब चीजों को लागू किया गया है। ओडिशा की रूट लाइन पर वो सिस्टम अभी तक लागू नहीं था। अब आगे की राह क्या हो सकती है, देखिए आगे की राह में बहुत सारी चीजें बोली गई हैं। देखिए utilising data analytics and AI, artificial intelligence का यूज करना बोला है। देखिए जितने भी आपके सामने डेटा है ट्रैक से रिलेटेड, ट्रेन से रिलेटेड या इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड, उनको इकट्ठा करते हुए आप डेटा एनालिटिक्स करते हुए, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज करते हुए जो भी एक पैटर्न है, पैटर्न बोले तो भाई कोई भी आपको कमी वहां पर नजर आ रही है जिससे आने वाले टाइम में वो प्रिडिक्ट कर सके कि यहां पर सेफ्टी रिस्क हो सकता है, ताकि वो भविष्य में उस दुर्घटना को वो रोक सके, इन सब चीजों का यूज किया जाना चाहिए। इसके अलावा जो कवच परियोजना है उसको जल्द से जल्द लागू किया जाना चाहिए, हर जोन में उसको लागू कर देना चाहिए। यहाँ पर बेशक बोला गया है कि हावड़ा चेन्नई लाइन के ऊपर कवच का लगाना बहुत ज्यादा जरूरी है।
मैं ये कहूँगा कि हर जगह पे Kavach का होना बहुत ज़रूरी है ताकि लोगों के अंदर वो विश्वास बना रहे कि भाई रेल के अंदर यात्रा करना खतरनाक नहीं है। अभी हाल ही में जैसे ये सब चीज़ें देखने को मिली हैं, बहुत सारे लोगों का एक तरीके से विश्वास वहाँ पर डगमगाया भी है। खैर आने वाले टाइम में डेफिनेटली इन सब चीज़ों को सही से लागू किया जाएगा और ये सुरक्षा उपायों को सही ढंग से लागू भी किया जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि आज का जो टॉपिक है वो आप लोगों को समझ में आया होगा। एक और टॉपिक है सी आर एस, उसको भी बहुत जल्दी हम इसको कवर करने वाले हैं, वो भी रेलवे से ही रिलेटेड है कि कमीशन ऑफ railway safety ये क्या होता है, इसको भी हम बहुत अच्छे से कवर करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो भी। पीडीएफ के लिए मैं ऑलरेडी आप लोगों को बता चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video.